नमस्कार, स्वागत है आपका खबरों का पंचनामा में। मैं हूं आपके साथ पूजा। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पर चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं CAPITAL TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर हेडलाइंस पर। गुजरात चुनाव के पहले चरण का मतदान आज हुआ पूरा। शाम पांच बजे तक सत्तावन प्रतिशत हुई वोटिंग। 89 सीटों पर मैदान में 700 से ज्यादा उम्मीदवारों की किस्मत ईवीएम में कैद। दिल्ली शराब घोटाले में हुआ बड़ा खुलासा। Vijay Nair ने आप नेता के लिए लिए थे 100 करोड़ रुपए की रिश्वत। नई शराब नीति से सरकार को 12 फीसदी राजस्व का हुआ नुकसान। शराब घोटाले में ED का कोर्ट में बड़ा दावा। घोटाले में इस्तेमाल किए गए एक करोड़ अड़तीस लाख रुपए के मोबाइल। मनीष सिसोदिया ने किया चौदह फोन का इस्तेमाल। छत्तीस आरोपियों ने बदले एक सौ सत्तर फोन। उज्जैन में राहुल गांधी के साथ कदम ताल मिलाते दिखी एक्ट्रेस Swara भास्कर। मध्य प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने बोला हमला, कहा Bharat Jodo Yatra में शामिल हो रहा टुकड़े टुकड़े गैंग। भारत के साथ अफगानिस्तान की होगी नई शुरुआत, रुके प्रोजेक्ट्स पर फिर से होगा काम, तालिबान सरकार का बड़ा ऐलान। आज की सबसे पहली खबर में बात गुजरात चुनाव की। गुजरात चुनाव के लिए आज पहले चरण की वोटिंग पूरी हो गई। शाम पांच बजे तक करीब सत्तावन फीसदी मतदान हुआ। कुल एक सौ बयासी सीटों में उनासी सीटों पर आज करीब सात सौ प्रत्याशियों की किस्मत ईवीएम में कैद हो गई। सौराष्ट्र, कच्छ और राज्य के दक्षिणी हिस्सों पर वोटिंग हुई, जहां लोगों में जबरदस्त उत्साह नजर आया। लोग उत्साह होकर वोटिंग करने पहुंचे। सत्तावन परसेंटेज वोटिंग, क्या है आकलन?
देखिए, अभी कुछ और आंकड़े इसमें बढ़ेंगे कि बहुत जगह काउंटिंग में कुछ ये होता है, लेकिन एक बात तो तय है, अगर वोटिंग साठ फीसदी से नीचे है तो ये चुनाव पूरी तरीके से भारतीय जनता पार्टी के कंट्रोल में आ गया। क्या है इसके पीछे की लॉजिक? जहां कहीं भी सरकार बदली जाती है, लोग घर से बाहर निकलते हैं, सत्तर फीसदी, पैंसठ फीसदी, पचहत्तर फीसदी, उस हिसाब से लोग वोट करने जाते हैं।
जी,
ये जनरल अंडरस्टैंडिंग है। और अगर साठ फीसदी से कम की वोटिंग अगर हिंदुस्तान में हो रही है तो उसका मतलब है कि सरकार के खिलाफ कोई एंटी इनकम्बेंसी, सरकार के खिलाफ कोई नाराजगी नहीं है। और जिस हिसाब से प्रधानमंत्री मोदी ने आज रैली की पचास किलोमीटर और दोनों तरफ लोग खड़े, क्या बूढ़े, क्या बच्चे, क्या जवान, ये भाड़े पे लाए हुए लोग नहीं, काफिला चल रहा है, लोग खड़े हैं पंक्ति बनाकर इंतजार करते हुए। ये आम लोगों के रोड शो से बिल्कुल अलग है। वो इसलिए कि बाकी के रोड शोज में अगर आप देखेंगे तो पाँच छः हजार लोग होते हैं जो पूरे रूट में साथ साथ चलते हैं, ये पार्टी कार्यकर्ता होते हैं। लेकिन प्रधानमंत्री मोदी की जो आज उनका जो रोड शो था, लोग जिस हिसाब से खड़े हैं, ये बताता है कि गुजरात भारतीय जनता पार्टी का गढ़ था, है और अभी कई वर्षों तक भारतीय जनता पार्टी का गढ़ बना रहेगा।
मतलब पहले चरण की वोटिंग पूरी नहीं हुई और दूसरे चरण की तैयारियां तो पिछले कई दिनों से चल रही है, पर पीएम मोदी का रोड शो क्या मैसेज दे रहा है दूसरे चरण के लिए?
ये तो आज के रोड शो को देख करके तो विपक्षी मूर्छित हो गए होंगे।
जी।
सारी कलाबाजी, अरविंद केजरीवाल ये सोच रहा होगा कि बेकार हमारा पैसा ये प्रचार प्रसार में चला गया, ये मीडिया वालों को इतना पैसा खिलाना वो बेकार चला गया।
बिल्कुल। दूसरी खबर में बात शराब घोटाले में ED के बड़े खुलासे की। ED ने दिल्ली शराब घोटाले में हुए मनी लॉन्ड्रिंग मामले में special court को बताया है कि आम आदमी पार्टी के मीडिया प्रभारी Vijay Nair ने पार्टी के एक प्रमुख नेता के लिए अवैध रूप से 100 करोड़ रुपए लिए थे। ED के मुताबिक नायर के पास ये पैसे एक ग्रुप के पास से आया जिसे साउथ ग्रुप कहा जाता है। इसमें शरद रेड्डी, के कविता, एम श्रीनिवास सुलू रेड्डी शामिल है। Vijay Nair ने आखिर पैसे क्यों लिए?
पैसे इसलिए लिए क्योंकि ये अरविंद केजरीवाल और मनीष सिसोदिया का बडी है। ये शख्स अरविंद केजरीवाल का मीडिया मैनेजर है। वीडियो बनना है, प्रेस कॉन्फ्रेंस होना है, क्या बोलना है, कौन लाइन हटानी है, किसे जोड़ना है, कैमरा कैसा होगा, मेकअप कैसा होगा, केजरीवाल का क्या कपड़ा वो पहने, ये सारी चिंता Vijay Nair करता था। और सीबीआई और ED के इन्वेस्टिगेशन में ये साफ साफ पता चल रहा है कि इस व्यक्ति का रोल न्यू एक्साइज पॉलिसी, जिसे केजरीवाल ने डर के मारे बंद कर दिया, उसको बनाने में, उसको एग्जीक्यूट करने में और पैसा वसूली करने में Vijay Nair का रोल था। और सबसे बड़ी बात, ये जो सबमिशन कोर्ट के अंदर ED ने की है वो अमित अरोड़ा के बयान के आधार पे। अमित अरोड़ा वो शख्स है जो के जो मनीष सिसोदिया का सबसे बड़ा हमराज है इस पूरे घोटाले में। तो 100 करोड़ रुपए सिर्फ वो ले ही नहीं रहा था, Vijay Nair और उसके कंपनी, ये जो पूरा गैंग, कई सारे एल वन लाइसेंसीज को इसने दबाव डाला, जो पैसे नहीं दे पा रहे थे, कैश नहीं दे पा रहे थे, उन पे दबाव डाल करके उनके लाइसेंसेस को सरेंडर करवाया और जो शराब बनाने वाली कंपनियां हैं उनके मुताबिक, मन मुताबिक डिस्ट्रीब्यूटर्स और पैसे देने लेने के लिए लोगों को, तो ये बहुत बड़ा आरोप और ये सीधे सीधे इसकी तार जो है जुड़ रहे हैं किससे? मनीष सिसोदिया से। तो बहुत बड़ी मुसीबत। ED अगर ये दावा कर रही है तो इसका मतलब है कि चुनाव के बाद मनीष सिसोदिया की गर्दन नपने वाली।
मतलब सारे खुलासे अमित अरोड़ा कर रहे हैं। सात दिन की ED रिमांड मिली है, ना जाने आने वाले वक्त में और क्या क्या खुलासा होगा।
देखिए सारे, देखिए बहुत सारे लोग सरकारी गवाह भी बन रहे हैं, तो ये जो लोग आरोपी पकड़े जा रहे हैं ये सब के सब अपनी जान बचाने के लिए सही सही बात बता रहे हैं और इसमें फंसता चला जा रहा है।
जी।
ये आम आदमी पार्टी का कुनबा, केजरीवाल, कट्टर ईमानदार और मनीष सिसोदिया, ये सब नपेंगे।
जी। तीसरी खबर में बात शराब घोटाले में ED के बड़े दावे की। ED ने कोर्ट में बड़ा दावा करते हुए बताया कि मनीष सिसोदिया समेत अन्य आरोपियों ने बार बार फोन बदले और सबूतों को नष्ट करने की पूरी पूरी कोशिश की। मनीष सिसोदिया ने चौदह फोन का इस्तेमाल किया तो वहीं कल ही गिरफ्तार किए गए अमित अरोड़ा ने ग्यारह बार फोन बदले। सबूत छिपाने के लिए छत्तीस आरोपियों ने एक सौ सत्तर बार फोन बदले, जिसकी कीमत एक करोड़ अड़तीस लाख बताई जा रही है। हालांकि ED ने इनमें से सत्रह फोन बरामद करने में कामयाबी भी हासिल कर ली है। सबूत मिटाने के लिए एक दो नहीं बल्कि एक सौ सत्तर फोन बदले गए।
देखिए पढ़े लिखे लोग हैं भाई, अकलमंद लोग हैं, इनको पकड़ना तो बड़ा मुश्किल है। एक सौ सत्तर फोन, और एक केजरीवाल कितनी बेशर्मी के साथ मीडिया के सामने आता है और कह देता है कि भाई क्लीन चिट मिल गई है, क्योंकि ED ये बता रही कि ये जो फोन नंबर्स बदले गए इसमें चार पांच फोन मनीष सिसोदिया के पास था, जिससे वो शराब व्यापारियों से और बात किया करता था। मनीष सिसोदिया और अरविंद केजरीवाल के निजी सहायक, उसने भी कई सारे फोन नंबर्स बदले, फोन को नष्ट किया। सत्रह भी मिले हैं, छत्तीस लोग, एक सौ सत्तर फोन। अब सत्रह फोन तो बरामद हो गए हैं।
जी।
अब ED ने कोर्ट में यह तो नहीं बताया कि ये जो सत्रह फोन जो बरामद इसने किए हैं वो किसके किसके हैं। अगर इसमें फर्जी फोन, फर्जी सिम, का तार मनीष सिसोदिया से जुड़ता है, केजरीवाल के निजी सहायक से जुड़ता है, जो बाकायदा रिमांड एप्लीकेशन में ED ने दावा किया है। तो इसका मतलब तो बिल्कुल साफ है कि ये केजरीवाल इस घोटाले को अंजाम दिलवा रहा था, मनीष सिसोदिया सिर्फ एक फेस था और बाकी आरोपी जो हैं वो इस शतरंज के खेल में प्यादे की भूमिका में थे, जिनका काम पैसा कलेक्ट करना, पैसा का इधर से उधर करना, बाकी सारा जो कंट्रोल पैसे का वो अरविंद केजरीवाल के पास।
पर 170 फोन के लिए एक करोड़ अड़तीस लाख रुपए का खर्च, ये पैसे आ कहां से रहे थे?
भाई पैसे की कमी कहाँ है, पैसे की कमी कहाँ है?
जी,
आप हजारों करोड़ रुपए घटक गए ये शराब घोटाले में, तो पैसा तो इनके पास तो अब तो ये कुछ लोग कहते हैं भाई लाखों करोड़ रुपए इसने कमा लिए हैं इतने दिनों में, तो पैसे की तो कोई कमी नहीं है। लाख वाख जो शख्स केजरीवाल वो चार्टर्ड प्लेन से, जिसके लिए दुबई से साढ़े तीन करोड़ रुपए की घड़ी आती हो, उसके लिए मोबाइल फोन के लिए तो छोटी सी चीज़ है।
बहुत छोटी सी बात। बिल्कुल। अब बात कांग्रेस की Bharat Jodo Yatra की। राहुल गांधी की Bharat Jodo Yatra का काफिला मध्य प्रदेश के उज्जैन से होकर गुजरा है, जहां Swara Bhaskar Rahul Gandhi के साथ कदम से कदम मिलाती हुई दिखाई दी हैं। सोशल मीडिया पर राहुल गांधी के संग स्वरा भास्कर की तस्वीरें चर्चा का विषय बनी हुई है। तस्वीरें सामने आने के बाद गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने हमला बोला। उन्होंने कहा कि Bharat Jodo Yatra में टुकड़े टुकड़े गैंग शामिल हो रही है, ये भारत जोड़ो नहीं भारत तोड़ो का समर्थन कर रही है। स्वरा भास्कर जो हमेशा आए दिन अपने बयानों को लेकर चर्चा में रहती है, कैसे लोगों का साथ दे रहे हैं ये राहुल गांधी?
देखिए, राहुल गांधी कांग्रेस पार्टी की विचारधारा को पथभ्रष्ट कर रहे हैं। वो कारण ये है कि वो चारों तरफ से वामपंथियों, नक्सलियों, अर्बन नक्सल्स, टुकड़े टुकड़े गैंग के लोगों से घिरे हुए हैं। कांग्रेस पार्टी जब ये कहती है कि राहुल गांधी के बाद सबसे ज्यादा पॉपुलर ये कन्हैया इस यात्रा में हो गया है, तो चुल्लू भर पानी में डूब जाना चाहिए इन लोगों को, बाकी कोई नेता नहीं इनके पास। और ये देश बदल गया है, राहुल गांधी को ये समझ में नहीं आ रहा। टुकड़े टुकड़े गैंग, वामपंथी या अर्बन नक्सल्स, हिंदुस्तान की जनता ने उन्हें डस्टबिन में फेंक दिया है। यह तो एक ऐसा वायरस है जो वायरस आपको चुनाव कभी जीतने नहीं देगा, लेकिन आप इतना ज्यादा जो कह सकते हैं कि मजबूर हो चुके हैं। मैं तो देख रहा था प्रियंका वाड्रा के पति वाड्रा साहब, उनकी सिस्टर के हस्बैंड हैं जो टेलीविजन पे आप देखते हैं, तहसीन पूनावाला को।
जी,
उनको मैं सुन रहा था, वो टीवी डिबेट में ये कह रहे थे कि देखिए ये तो मुझे भी समझ में नहीं आ रहा। वो राहुल गांधी के हर चीज को वो डिफेंड कर ले जाते हैं, लेकिन इस मुद्दे पे उन्होंने कहा कि देखिए मुझे समझ में नहीं आ रहा है, कांग्रेस पार्टी इन वामपंथियों से, ये टुकड़े टुकड़े गैंग से जितना दूर रहेगी कांग्रेस पार्टी के लिए फायदा होगा। मनीष तिवारी हो, जब तमाम बड़े बड़े लीडर्स वो यही कह रहे हैं। लेकिन राहुल गांधी अगर समझदार होते तो इनकी इनके इशारों को समझ गए होते, लेकिन ये तो चारों तरफ से घिर चुके हैं, कैसी उल्टी पुल्टी बातें कर रहे हैं। एक ऐसी यात्रा जिसमें लोग भी आ रहे हैं, सब कुछ आ रहा है, लेकिन वो जो कहते कि एक स्पार्क, एक कनेक्ट जनता के साथ जिस यात्रा को होनी चाहिए, वो कनेक्ट मिसिंग है। उसका रीजन ये है कि ये विचारधारा शून्य यात्रा इन्होंने बना दिया है। तो ये मुझे लगता है कि ये बहुत ज़्यादा बैकफायर करने वाला है। ये कौन ये B grade, C grade, third class actresses को आप Bharat Jodo Yatra में लेकर के आ रहे हो, इससे कोई फायदा नहीं होने वाला।
बिल्कुल, कभी रिया सेन नजर आती है, कभी रश्मि देसाई नजर आती है, आज Swara Bhaskar. कोई अच्छा इंसान इनको नहीं मिल रहा है।
देखिए, मुझे तो समझ में नहीं आ रहा है कि आप विवादित चेहरों को आप साथ में लेना क्यों चाहते हो।
बिल्कुल
गुजरात में चुनाव है, मेधा पाटकर को लेकर के आप बैठ गए,
जी,
57% वोट हुआ है, कांग्रेस पार्टी डबल डिजिट में नहीं पहुंच पाएगी फर्स्ट फेज में। जब नतीजे आएंगे मेरी बात को याद रखिए।
बिल्कुल। आज की आखिरी खबर में बात तालिबान सरकार के बड़े ऐलान की। अफगानिस्तान में तालिबान शासन की शुरुआत होने के बाद से ही तालिबान शासकों की तरफ से लगातार इस बात की कोशिश की जा रही है कि भारत से उसकी मदद मिलती रहे। अब अफगानिस्तान की तालिबान सरकार बड़ा ऐलान करते हुए कहा है कि भारत युद्धग्रस्त देश के कई प्रांतों में कम से कम 20 रुकी हुई परियोजनाओं पर काम फिर से शुरू करेगा। मतलब अफगानिस्तान में रोजगार बढ़ेगा और गरीबी दूर होगी। क्या इस ऐलान के बाद से वाकई अफगानिस्तान में जो संकट मंडरा रहा है वो दूर हो जाएगा?
देखिए, अफगानिस्तान में संकट तो दूर नहीं होने वाला, क्योंकि वहाँ पे शरिया का कानून लागू है, वहाँ पे एक इस्लामिक साम्राज्य बनाने की चेष्टा हो रही है, उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता है।
जी।
लेकिन इस खबर का पाकिस्तान और हिंदुस्तान और हिंदुस्तान की डिप्लोमेसी, प्रधानमंत्री मोदी की नीति और अजीत डोभाल के खेल का बिल्कुल असर दिख रहा है।
हम्म।
तालिबान किसकी मदद से वहां पे सरकार में आया? वो पाकिस्तान, और पाकिस्तान की ये आईएसआई और वहां की आर्मी की ये रणनीति थी कि अफगानिस्तान को अपने कब्जे में हम ले लेंगे।
जी।
क्योंकि तालिबान तो पाकिस्तान का क्रिएटेड एक ऑर्गेनाइजेशन है। लेकिन हो हुआ क्या, जब तालिबान वहां आया हम लोगों को सब एसएम अपने एम्बेसीज को खाली करके हमको वापस आना पड़ा। हिंदुस्तान में टुकड़े टुकड़े गैंग के ये लेफ्ट लिबरल कबाल कि हमारी पॉलिसी फेल हो गई, हमने इतना इन्वेस्टमेंट किया अफगानिस्तान के लिए, सब पैसा बेकार और बर्बाद चला गया। यही क्रिटिसिज्म हो रहा था। लेकिन यही एक मंझे हुए जो राजनीतिज्ञ होते हैं, मोदी सरकार ने ऐसा खेल किया कि आज ये खबर आई, साथ में एक और खबर आई। वो खबर ये आई कि ये जो मैडम हिना है पाकिस्तान के मिनिस्टर, वो अफगानिस्तान माने तालिबान के रक्षा मंत्री से मिलने की कोशिश कर रही है, उनको टाइम नहीं दिया जा रहा। जो पाकिस्तान एक एज लेना चाह रहा था कि अफगानिस्तान में तो अब हमारे लिए एक कठपुतली सरकार हमने बना दिया है और भारत को हमने अफगानिस्तान से बाहर कर दिया है, भारत अब अंदर घुसा है और पाकिस्तान को वहां से हरी झंडी दिखा करके बाहर का रास्ता दिखाया जा रहा है। बॉर्डर के ऊपर तालिबान के लड़ाके पाकिस्तान की आर्मी को दौड़ा दौड़ा करके भगा रहे हैं। जो वहां पे वायर लगाने की जो कवायद चल रही थी उसको ये लोग मानने से इनकार कर रहे हैं। तो एक बहुत बड़ी खबर, हिंदुस्तान की डिप्लोमेसी का एक बहुत बड़ा एक सक्सेसफुल अभियान इसे माना जाना चाहिए।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया इतनी जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
तो खबरों का पंचनामा में आज के लिए फिलहाल इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए Capital TV. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Capital TV को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।